So hello friends and welcome to the new video. So friends, अगर आप option Trading करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखिए, अगर आप option Trading करते हैं वेदर कॉल बाइंग या फिर पुट बाइंग, तो दो सबसे बड़ी चैलेंजेस या फिर आप कह सकते हैं दो सबसे बड़े ऑब्स्टिकल्स आपको फेस करने पड़ते हैं। पहला कि सर जैसे ही मैं ट्रेड लेता हूँ ट्रेड मेरा अगेंस्ट जाता है, और दूसरा कि सर ट्रेड तो मैं लेता हूँ मेरे साइड जाता तो है बट बहुत स्लोली जाता है और मेरे प्रीमियम की वैल्यू नहीं बढ़ती है, है ना। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम पता है क्यों आता है? ये इसलिए आता है because आपको ये नहीं पता है कि कब मूवमेंट फास्ट होगी और साथ में आपके साइड होगी। सो, आज की वीडियो में मैं आपको केवल चार केवल चार Candlesticks Patterns बताने वाला हूं। अगर आप इन चार Candlesticks Patterns को अप्लाई करेंगे ना Trading में, option Trading में, आपकी Trading में अल्टीमेट इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, मूवमेंट आपके साइड होगी और सबसे बढ़िया क्या है, फास्ट होगी, जो कि ऑप्शन बायर को चाहिए, वेदर कॉल बाइंग या फिर पुट बाइंग। सो देखिए दोस्तों, पिछले सात दिन में सेवन ट्रेडिंग सेशन में हम लोगों ने ट्वेंटी सेवन ट्रेड एग्जीक्यूट किए, उसमें से एक ट्रेड में हम लोग का केवल लॉस हुआ है, ट्वेंटी फाइव ट्रेड्स हम लोग के प्रॉफिट में गए हैं और एक ट्रेड में हम लोग का ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ, मतलब हम लोग का जो प्राइस था वो आया नहीं। सो लगभग नाइन्टी फाइव परसेंट से ऊपर की एक्यूरेसी है। और अगर आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा मैक्सिमम ट्रेड हम लोग के साइड जाते हैं, because उन सभी में, उन सभी strategies में इन Candlesticks Patterns का use करता हूं जो मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं। ज़्यादा टाइम हम लोग नहीं लेंगे, सीधे मैं आपको स्क्रीन पे लेकर चलूंगा, सभी चीज़ समझाने वाला हूं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Option Trading के रिगार्डिंग वीडियो लाने वाला हूं, बट उसके लिए आपको छोटा सा मेरे लिए काम करना पड़ेगा। Option Trading में आपका अभी तक कितना Trading का लॉस हुआ है, मतलब अमाउंट, कोई भी प्लीज़ झूठ नहीं बोलेगा, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे सर मेरा five thousand, fifteen thousand, one lakh, two lakhs, ten thousand, जितना भी आपका लॉस हुआ है आप option Trading में आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपका स्टॉक मार्केट में मतलब इक्विटी में भी लॉस हुआ है डेफिनेटली आप तब भी यहाँ पे कमेंट करके बता सकते हैं। इससे क्या होता है, देखिए आप पेन में हैं, है ना, मुझे कुछ लोग कहते हैं सर मेरा लॉस हो रहा है, मैं डिप्रेशन में हूँ। आप डिप्रेशन में हो सकते हैं, आप लॉस हो रहा हो, आप अच्छी बात है अगर आप प्रॉफिट करते हैं तो। अगर आपका लॉस हो रहा है आप कमेंट करके बताएंगे, और साथ में अगर दूसरा बंदा भी लॉस कर चुका है उतने अमाउंट का उतने टाइम में, फिर आपको लगेगा कि नहीं केवल आप नहीं, आपके साथ दो चार लोग और हैं, है ना। इससे क्या होता है कि ये क्लियर होता है कि हाँ यार लर्निंग फेज है, सभी लोग सीख रहे हैं, सभी लोग का लॉस हो रहा है। So you can definitely comment us. अब चलिए हम लोग स्क्रीन पे चलते हैं and everything I will be discussing with you in detail. Okay,
So देखिए फ्रेंड्स, अगर आप गूगल पे आके सर्च करते हैं नंबर ऑफ Candlesticks Patterns, तो आपको आंसर पता है गूगल क्या बताता है, 42 रिकॉग्नाइज पैटर्न्स are there, बयालीस Candlesticks Patterns होते हैं। अब चलिए हम लोग थोड़ा सा नीचे आते हैं, अगर आप देखेंगे ना तो ये देखिए यहाँ पे 63 Candlesticks Patterns बताया जा रहा है, मतलब 63, और रियलिटी यही है कि 63 प्लस Candlesticks Patterns होते हैं। अब यहाँ पे अगर आप आएंगे तो देखिए यहाँ पे क्या है, इतने सारे Candlesticks Patterns बने हुए हैं। सो, अगर आप Trading करते हैं तो आपको सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या आता है कि भैया कौन से कैंडल पे बाइंग करूँ, कौन से कैंडल पे सेल करूँ। सबसे कॉमन एक स्ट्रैटेजी क्या होती है लोगों की, रेड वाली बनेगी तो सेल करते हैं, ग्रीन वाली बनेगी तो बाइंग करते हैं। अब ये कितना गलत है मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, because ये आप कहीं ना कहीं गलतियां करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि यार क्या कैंडलस्टिक्स पैटर्न देखूं, कैसे देखूं कि मुझे Trading में बहुत बढ़िया रिजल्ट्स देखने को मिले। अब आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं सीक्रेट, है ना, तो ध्यान से देखिएगा ट्रेड कैसे लेना है और कहां पे स्पॉट करना है, है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो देखिए दोस्तों, ये है ब्रह्मास्त्र। मतलब इसका मैं इतना बड़ा फ़ैन हूँ, इतना बड़ा फ़ैन हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। और सभी प्रोफेशनल, मैं जितने ट्रेडर्स को जानता हूँ, बहुत सारे प्रोफेशनल ट्रेडर को मैं जानता हूँ, हम लोग मिलकर कभी कभी ट्रेड करते हैं, वो इन कैंडलस्टिक्स पैटर्न का मतलब बहुत बढ़िया तरीके से यूज़ करते हैं। और मैं भी डेफिनेटली, मैं तो बताया कि मैं फ़ैन हूँ। Shooting star, gravestone doji, dragon fly, hammer, bullish engulfing and bearish engulfing, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करो। सबसे पहले तो मैं आपके लिए आसान करना चाहूँगा, अब बहुत लोग आपको कंफ्यूज कर देते हैं ना, 25 कैंडलस्टिक्स पैटर्न बता देंगे। देखो ये हम लोग यूज करेंगे पुट बाइंग करने के लिए सिंपल, ये कैंडलस्टिक्स पैटर्न हम लोग यूज करेंगे केवल एंड केवल कॉल बाइंग यूज करने के लिए। अब देखिए इतना आपको क्लियर हो। अब देखिए सबसे बढ़िया चीज़ क्या है कि अगर आप एडिडास का शोरूम, है ना, या फिर मर्सिडीज का शोरूम गांव में खोलोगे तो कोई फायदा नहीं, बिकेगा नहीं, है ना। उसका शोरूम आपको सही जगह ओपन करना पड़ेगा, मतलब सिटी में, एक बढ़िया सिटी में आप ओपन करेंगे तभी लोग आके वहां पे खरीदेंगे, है ना। अब सेम चीज Trading में भी आती है। अब शूटिंग स्टार को आप कहीं पे भी लगा रहे हो तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट्स नहीं मिलने वाला है। अगर आप हैमर कहीं पे भी लगा रहे हो तो वो रिजल्ट्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। कहाँ पे लगाना है ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अब ये टॉपिक मैं आपको बहुत डिटेल में समझाने वाला हूँ, और अगर आप इसको समझ गए तो आप खुद जाके बस 10 दिन ट्राई करो, और 10 दिन बाद आप खुद ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आके फिर से कमेंट करना, आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो देखिए पहले हम लोग देखेंगे शूटिंग स्टार। एक चीज़ और, मैं हमेशा एक चीज़ बिलीव करता हूँ कि अगर आप ट्रेडर हैं तो रटने पर फोकस मत कीजिए, प्रोसेस को समझिए, साइकोलॉजी समझिए। So shooting star and gravestone doji both are similar, ये दोनों सिमिलर है, बस डिफरेंस क्या है, डिफरेंस है शूटिंग स्टार में बॉडी होती है, ग्रेवस्टोन डोजी में बॉडी नहीं होती है। ड्रैगन फ्लाई एंड हैमर में सेम चीज़ है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, बस एक चीज़ का डिफरेंस है, हैमर में बॉडी होती है, कलर रेड ग्रीन कुछ भी चलेगा, है ना। मैंने एक कैंडलस्टिक्स पैटर्न का पूरा कोर्स डाल रखा है, मैं आई बटन में ऐड कर दूंगा तो आप वहां से देख सकते हो। और यहाँ पे ड्रैगन फ्लाई डोजी में कोई बॉडी नहीं होती, अगर होती है तो बहुत नेग्लिजिबल होती है। और ये होता है बियरिश एंगल्फिंग, ये होता है आपका बुलिश एंगल्फिंग। बियरिश एंगल्फिंग क्या होगा, ग्रीन वाली कैंडल पूरी कवर हो जाएगी रेड वाली कैंडल से। बुलिश एंगल्फिंग में क्या होगा, रेड वाली कैंडल पूरी कवर हो जाएगी ग्रीन वाली कैंडल से, मतलब इसका एकदम उल्टा है, ओके। अब चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे शूटिंग स्टार, ओके। अब देखिए कितना बढ़िया तरीके से काम करता है, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए मार्केट लगातार अपसाइड की रैली दिखा रहा है, अपसाइड किया, यहाँ पे देखिए ये शूटिंग स्टार बनी, ये शूटिंग स्टार बनी, उसके बाद क्या हुआ, मार्केट देखिए कितना बढ़िया गिरा है। अब डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे कहीं पे भी पुट की पोजीशन बनाए होते, लगातार गिरता है कि आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिला होता। और देखिए दोस्तों मैं आपको सच बताऊं, मैं खुद शॉक्ड रह जाता हूं कि लोग इतनी बेसिक चीज़ें फॉलो नहीं करते हैं, फालतू के इंडिकेटर और फालतू के strategies अप्लाई करते हैं, मतलब हर जगह चेंजेस करते रहते हैं। बट देखिए यहाँ पे क्या हुआ, फिर से देखिए मार्केट क्या हुआ, लगातार अपसाइड गया, यहाँ पे शूटिंग स्टार बनी, देखो मार्केट कितना बढ़िया गिरा है, लगातार गिरा है। स्पॉट करना आना चाहिए, स्पॉट करना आना चाहिए। अभी मैं आपको बताऊंगा कभी कभी शूटिंग स्टार बनती है फिर भी लॉस होता है, बट अगर आप उस स्ट्रैटेजी के साथ इस कंसेप्ट को जो मैं बताने वाला हूँ अगर अप्लाई करेंगे तो आपके फॉल्स रेट बच जाएंगे, ओके।
अब यहाँ पे फिर से देखिए मार्केट क्या हुआ, लगातार अपसाइड गया, यहाँ पे शूटिंग स्टार बनी और मार्केट देखिए वहीं से कितना बढ़िया डाउन साइड की रैली दिखाया है। ओके, अब चलिए गाइस, हम लोगों ने शूटिंग स्टार तो देख ली, अब मैं आपको दिखा देता हूँ ग्रेव स्टोन डोजी। वैसे both shooting star and gravestone doji similar ही हैं, बस बॉडी का डिफरेंस है, तो अगर आप दोनों को स्पॉट करते हो तो सेम मान के चल सकते हो। अब यहाँ पे देखेंगे मार्केट क्या होता है, गैप डाउन होता है, लगातार अपसाइड की रैली दिखाता है। यहाँ पे देखिए इस वाली कैंडल को देखो, यहाँ पे क्या है, बॉडी बहुत ही ज्यादा नेग्लिजिबल है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्रेव स्टोन डोजी। अब कैसे आप ट्रेड लेते, एक रेड कैंडल का और वेट करो, है ना, यहाँ पे आप पुट की पोजीशन बनाते, इधर आपका स्टॉप लॉस होता है। देखो कितनी बढ़िया रैली डाउन साइड की रैली इसमें देखने को मिली है। यहाँ पे फिर से देखिए, फिर से क्या हुआ, मार्केट लगातार चढ़ता गया, लगातार। यहीं पे क्यों गिरा मार्केट, बिकॉज ये इतनी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम कैंडल्स होती हैं कि आपको बहुत पावरफुल रिजल्ट देती हैं। देखो यहाँ पे ग्रेवस्टोन डोजी बनी, एक कैंडल का और वेट करो रेड कैंडल का, यहाँ पे आप पुट की पोजीशन बनाते और ये अगर आप स्टॉप लॉस रखते तो देखो मैं आपको दिखाता हूँ आपका रिस्क टू रिवॉर्ड कितना बढ़िया है। अब बहुत लोग पूछेंगे कि सर कौन सी स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करनी है, तो आप 100 पॉइंट ऊपर, तो जैसे मान लीजिए बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है 40,600, तो आप क्या कर सकते हैं, 40,700 वाली स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको बढ़िया मूवमेंट देखने को मिलती है। अगर एक्सपायरी का दिन है तो डेफिनेटली आप एट द मनी मतलब 40,600 वाली स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट कर सकते हो। अब चलिए हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने शूटिंग स्टार ग्रेवस्टोन डोजी देख ली। अभी मैं आपको दिखाता हूँ hammer and dragon fly doji, hammer and dragon fly doji. अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो मार्केट गैप डाउन हुआ, एक रेंज बनाता है, लगातार लोअर लोज बनाता है कि यहाँ पे हैमर बनी और यहाँ पे एक्चुअली दो हैमर बनी, कितनी पावरफुल है दो हैमर तो और सोने पे सुहागा है। यहाँ से देखिए आप यहाँ पे एंट्री लेते, ये आपका स्टॉप लॉस होता और देखिए कितनी बढ़िया रैली आपको यहाँ पे देखने को मिली है। आप यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाते, ये आपका स्टॉप लॉस होता और देखो लगभग one is to three, one is to four का रिस्क रिवॉर्ड वाला ट्रेड मिला है। हमेशा जब भी आपका वन इस टू टू अचीव हो जाए, मैक्सिमम क्वांटिटी बुक करो, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके आप कॉस्ट टू कॉस्ट ले जाके बड़े प्रॉफिट्स के लिए जा सकते हैं। अब यहाँ पे फिर से देखिए मार्केट लगातार गिरता गया, गैप डाउन हुआ, उसके बाद फिर ट्रेंड को कंटिन्यू किया और यहाँ पे आपकी बनी है हैमर, और हैमर के बाद क्या हुआ, देखिए मार्केट कितना बढ़िया बाउंस बैक किया। अब ये क्या होता है ना, ये हाई रिवॉर्डिंग ट्रेड होते हैं। हाई रिवॉर्डिंग का मतलब क्या होता है, छोटा सा स्टॉप लॉस और बहुत बड़ा टारगेट, छोटा सा स्टॉप लॉस बहुत बड़ा टारगेट। अब इससे क्या होता है ना कि जब भी आप 10 ट्रेड, 20 ट्रेड, 25, 30 ट्रेड लेते हैं ना, तो ऑन सैंपल बेसिस आपका प्रॉफिट जो होता है वो बढ़ता जाता है और आपके लॉस धीरे धीरे कम होते जाते हैं। तो ये बहुत बढ़िया फायदा है। यहाँ पे फिर से देखिए मार्केट क्या हुआ, पिछले दिन का एग्जाम्पल है, देखिए मार्केट लगातार गिरता गया, यहाँ पे बनी आपकी ड्रैगन फ्लाई डोजी, इस कैंडल के ऊपर भी आप एंट्री लेते, यहाँ पे अगर आप स्टॉप लॉस लगाते देखिए कितनी बढ़िया रैली आपको देखने को मिली है, बहुत सुंदर रैली। प्लीज़ वीडियो में वेट कीजिएगा, मैं आपको लास्ट में एंट्री टारगेट बताने वाला हूँ, बहुत बढ़िया सीक्रेट बताऊंगा, मैक्सिमम टाइम प्रॉफिट ही होगा। अब चलिए दोस्तों लास्ट में हम लोग कुछ example bearish engulfing and bullish engulfing का देखते हैं और उसके बाद मैं आपको समअप करूंगा, एंट्री बताऊंगा, स्टॉप लॉस बताऊंगा और क्या एक आप स्ट्रैटेजी अप्लाई कर सकते हो कि ट्रेंड के साथ ना, कि जिससे कि आपको बहुत बढ़िया डेली डेली प्रॉफिट्स होता है, है ना। सो दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए मार्केट लगातार गिरता गया, यहाँ पे क्या बनी, बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनी। मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाता हूँ जिससे कि आपको अच्छे से क्लैरिटी हो सके। ये देखो यहाँ पे बनी आपकी bullish engulfing, bullish engulfing मतलब ग्रीन कैंडल जो होगी वो रेड कैंडल को पूरा कवर करेगी। यहाँ पे कवर किया, ये देखो यहाँ पे आप एंट्री लेते, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होता। देखो कितनी बढ़िया रैली आपको अपसाइड में यहाँ पे भी देखने को मिलती है। मार्केट ऊपर गया, यहाँ पे बेरिश एंगल्फिंग का एग्जाम्पल है, परफेक्ट है, ये रेड कैंडल है, ठीक है। इस कैंडल ने इसको पूरा कवर कर लिया, मतलब बेरिश एंगल्फिंग कैंडल हो गई। अब इसके लो पे आप पुट बाइंग करते, ये स्विंग हाई, या फिर यहाँ पे आप स्टॉप लॉस लगाते। आप खुद ही देखो, आप ये अगर ऐसे रिस्क टू रिवॉर्ड वाले ट्रेड मिल गए ना, तो मैं हमेशा एक चीज़ पे बिलीव करता हूँ, पूरे महीने का टारगेट केवल तीन से चार दिन में अचीव होता है। ऐसे अगर आपको तीन से चार दिन मिल गए, पूरे महीने का जो टारगेट है ना, दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, इतने में अचीव हो जाएगा। बस आपको one is to four risk to reward वाले ट्रेड अगर चार मिल गए, काम हो गया आपका। अब देखिए एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि टाइम फ्रेम जो होगा वो केवल इन केवल फाइव मिनट का होने वाला है। इसके अलावा ऐसा नहीं कि एक मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, बीस मिनट कहीं पे भी अप्लाई कर रहे, नहीं। हर चीज़ का एक सिस्टम होता है और उस सिस्टम के साथ अगर आप चलेंगे तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेंगे। देखिए मार्केट लगातार अपसाइड गया, यहाँ पे बेयरिश एंगल्फिंग बनी, मार्केट वहीं से गिरता है, है ना। आप कहाँ पे अप्लाई करेंगे, ऑप्शन ट्रेडर है तो बैंक निफ्टी या निफ्टी में आप इसको अप्लाई कर सकते हो। मैंने आपको बैंक निफ्टी में बताया है बिकॉज मैं बैंक निफ्टी में बहुत बढ़िया ट्रेडिंग करना पसंद करता हूँ। सेम चीज़ आपको निफ्टी में भी देखने को मिलेगी, निफ्टी में भी आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट देखने को इसमें मिलते हैं। अब चलिए मैं आपको स्ट्रैटेजी बता देता हूँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना। ये मतलब स्ट्रैटेजी का दिल है, अगर आप इसको समझ गए ना तो आपको खुद ही समझ में आएगा कितना बढ़िया एक्यूरेसी आप बिल्ड कर सकते हो। उससे पहले अगर आप हमारे गोल्ड ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, गोल्ड ग्रुप क्या है मैं आपको समझाता हूँ। हम लोग का लाइव एक बैच है, प्राइवेट ग्रुप है, यहाँ पे लगभग thousand twelve hundred members live trading करते हैं हम लोग मिलके। इंडिया का फर्स्ट है। यहाँ पे मैं आपको चार्ट्स, यहाँ पे मैं आपको लेवल्स, यहाँ पे मैं स्टॉक सिलेक्शन मेथड्स एक दिन पहले अगर आप देखेंगे तो सभी चीज़ें प्रोवाइड करता हूँ। यहाँ पे देखिए मैं आपको ट्रेड दिया, लोगों को देता रहता हूँ। बैंक निफ्टी इकतालीस हज़ार सौ, दस नवंबर की कॉल चार सौ बारह से चार सौ अट्ठारह के बीच में, और उसने देखिए हाई कितना बनाया, लगभग उसने हाई बनाया है 455 के करीब। बहुत बढ़िया रैली है। सो ये सभी चीज़ें एब्सोल्युटली फ्री है। मैं इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो मैंने इकतालीस हज़ार सौ की थर्ड नवंबर की पुट दी थी एक सौ पैंसठ के पास। अगर आप देखेंगे तो उसने हाई पता है कितने बनाया, उसने हाई बनाया है लगभग 190 के करीब, जो कि बहुत बढ़िया रैली है ना। सो बहुत बढ़िया 20 से 25% का रिटर्न है, जो कि बहुत बढ़िया। 20% 15% बनाते हैं आप एक ट्रेड में। So it is more than enough. आपको बैंक साल भर का चार परसेंट देता है, है ना। बहुत एक्यूरेट ट्रेड्स मैं देता हूँ जस्ट फॉर लर्निंग पर्पज़। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो मैं आपको मॉर्निंग में F I I D I data, global market क्या इंडिकेट करता है, मार्केट किधर ओपन होने वाला है, ट्रेडिंग प्लान, एक पेज पे पूरा ट्रेडिंग प्लान आपको बताया जाता है। ये हम लोगों ने एक्सक्लूसिव रखा है केवल पेड मेंबर्स के लिए, सभी चीज़ें फ्री हैं। लोग सोचेंगे पेड है क्या, पेड नहीं फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है ज़ेरोधा, एंजल, एलाइस, अपस्टॉक्स, किसी में अपना अकाउंट ओपन कराइए, व्हाट्सएप कीजिए और आपको लाइफ टाइम एक्सेस हम लोग की गोल्ड ग्रुप की मिलेगी। और जो आपको हेल्प मिलेगी ना, इससे बहुत ही लो क्वालिटी का कंटेंट आपको मिलता है और आपसे मंथली चार्ज करते हैं दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख। मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ, only to help you guys. Okay, so definitely आप एनरोल मतलब अकाउंट ओपन करके ज्वाइन कर सकते हो। अब देखिए गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि सर स्ट्रैटेजी कैसे बिल्ड करें। सो चलो मैं आपको स्ट्रैटेजी बता, सबसे पहले आप समझना पड़ेगा support resistance trend line. Support का मतलब क्या होता है, एक ऐसा प्राइस रेंज जिसको मार्केट डाउन साइड में ब्रेक नहीं कर पा रहा है। सेम चीज़ रेजिस्टेंस एक ऐसा प्राइस रेंज, एक ऐसा प्राइस रेंज, लाइन नहीं प्राइस रेंज, यहाँ पे भी रेंज होगा, है ना, जिसको मार्केट अपसाइड में ब्रेक नहीं कर पा रहा है, है ना। सेम चीज़ ट्रेंड लाइन भी होती है, ट्रेंड लाइन डायगोनल होती है, ऐसे हो गई, है ना, एक ऐसे भी हो जाती है, ओके। बस मुझे ये समझना है कि उसको ब्रीच ना कर पा रहा हो, बस इतना हो गया क्लियर ना। आप ट्रेडिंग में पैसा बनाने के लिए option trading में आसान मतलब तैयार हो चुके हैं, ओके। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। देखिए सिंपल चीज़ है, मैं हमेशा एक चीज़ बिलीव करता हूँ, मैं अपने सभी लोग स्टूडेंट्स लोगों को बोलता हूँ कि भैया support resistance trend line psychology पे काम करो। देखो मार्केट यहाँ से क्या कर रहा है, इसको तोड़ नहीं पा रहा है, है ना, यहाँ से ऊपर चला जाता है, ऊपर चला गया, ऊपर चला गया, ऊपर चला गया, ऊपर चला गया। अब यहाँ से मार्केट गिरा, यहाँ से भी तो ऊपर जाएगा, है ना। History repeat itself, KGF में आप लोगों ने डायलॉग सुना होगा, है ना। अब सेम चीज़ आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपकी बनी है हैमर, पीछे से ट्रेंड लाइन भी आ रही है, देखो ये मैंने ड्रॉ किया, ट्रेंड लाइन आ रही है। अब मार्केट यहाँ से देखो कितना बढ़िया अपसाइड की रैली दिखाया है, ठीक है। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको अल्टीमेट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। Trade entry stop loss target क्या रखते, इस मैं मैं सेफ्टी के साथ बात करता हूँ, है ना। मैं हमेशा बिलीव करता हूँ कि अगर ट्रेडिंग सेफ्टी के साथ की जाए, प्रॉपर माइंडसेट के साथ की जाए, तो पैसा बनाना आसान होता है। तुरंत नहीं कूदूंगा मैं, है ना। एक ग्रीन कैंडल का वेट करूंगा, यहाँ पे एंट्री बनाई, ये मेरा स्टॉप लॉस था, स्ट्राइक प्राइस लगभग अड़तीस हज़ार पाँच सौ के लिए लेता। देखो कितनी बढ़िया रैली आपको देखने को मिली है। मैं आपको कैलकुलेट कराता हूँ टारगेट, आपने यहाँ पे एंट्री ली है, डेफिनेटली अकॉर्डिंगली टारगेट चेंज हो जाएगा बिकॉज आप ऑप्शंस में ट्रेड कर रहे हो, है ना। आ, आपको लगभग यहाँ पे one is to two point five का रिस्क रिवॉर्ड वाला ट्रेड मिला है, थोड़ा सा ऊपर ले जाऊंगा वन इस टू थ्री हो गया, है ना। तो ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करता है। यहाँ पे फिर से देखिए क्या हुआ, मार्केट लगातार अपसाइड किया, है ना। प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन का हाई यहीं पे था, है ना, उसके पहले का क्लोजिंग भी यहाँ पे था। अब आपको मैं दिखाता हूँ। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट हॉल्ट निकल के आ रहा है। पहले कहीं ना कहीं सपोर्ट का काम कर रहा था, अब रेजिस्टेंस का काम करेगा। एक बार जब सपोर्ट ब्रेक होता है वो रेजिस्टेंस का काम करता है। मार्केट लगातार ऊपर आया। अब ये स्मॉल रैली नहीं है, है ना। अगर आप देखोगे तो ये स्मॉल रैली नहीं है, लगभग 700 पॉइंट की रैली है, है ना। मार्केट यहाँ पे देखो, थोड़ा सा जूम कर दूं मैं आपके लिए जिससे कि आपको अच्छे से क्लियर हो सके। यहाँ पे क्या हुआ देखो, ग्रेवस्टोन डोजी बनी, तुरंत नहीं कूदूंगा मैं, ऊपर चला गया, स्टॉप लॉस कटा देगा, है ना। रेड कैंडल बनी, इस ग्रेवस्टोन डोजी के नीचे एक रेड कैंडल क्लोज करती है, यहाँ पे आप पुट की पोजीशन बनाती है, ये आपका स्टॉप लॉस होता। देखो कितनी बढ़िया रैली आपको डाउन साइड में देखने को मिली है, यहीं पे आपका टारगेट अचीव हो गया। ये जो ट्रेंड बना है ना, ये जो ट्रेंड बना है 700 पॉइंट का, इसका 30% आप टारगेट रख सकते हो। 30% कितना हो गया, लगभग 200 पॉइंट, जो कि बहुत आसानी से मिलेगा। अगर मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाऊं तो लगभग हमें मिला है 300 पॉइंट, लगभग 100 पॉइंट ज़्यादा है, बहुत बढ़िया है। यहाँ पे फिर से देखिए मार्केट का ट्रेंड बहुत बढ़िया परफेक्ट था, इस रेजिस्टेंस को आप मार्क कर लो, है ना। ये देखो मार्केट यहाँ पे देखो 1 2 ब्रेक नहीं कर पाया, ऊपर से ट्रेंड लाइन को आप ड्रॉ करिए, है ना। ये देखिए इस वाली को ड्रॉ कर लो, सिंपल है।
वन टू और मार्केट देखो यहीं पे आके टच कर रहा है। और देखो यहाँ पे शूटिंग स्टार बनी है, ग्रेवस्टोन डोजी बनी है। इस कैंडल के पास भी लेते, यहाँ पे आप स्टॉप लॉस लगाते, देखो कितनी बढ़िया रैली आपको देखने को मिली। इन कैंडल्स को देखो आप B T S T S T B T भी कर सकते हो, बहुत बढ़िया टारगेट्स आपको देखने को मिलते हैं। देखो मार्केट गैप डाउन हुआ, छोटा सा पुल बैक लिया, कितना बड़ा मूवमेंट देखने को मिला। मतलब ये इतना पावरफुल है ना कि आप बिलीव नहीं करेंगे। जितने ट्रेड मैं देता हूँ, है ना, 95% ट्रेड में कैंडल स्टिक्स पैटर्न इन्वॉल्व होते ही हैं। जितने प्रोफेशनल ट्रेडर हैं आप बिलीव नहीं करेंगे, आपको भले बताते हो लोग या ना बताते हो, जो लोग प्रॉफिट करते हैं Trading में उनकी बात कर रहा हूँ, वो इन कैंडल स्टिक्स पैटर्न का जरूर यूज़ करते हैं। डेफिनेटली आपने इसको यूज़ करना चाहिए। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप इसको यूज़ करने वाले हैं कि नहीं, अगर करते थे तो क्या रिजल्ट्स था, और साथ में अगर आप इस स्ट्रैटेजी के साथ करेंगे तो आपको क्या रिजल्ट्स मिलने वाला है, डेफिनेटली आप मुझे बता सकते हैं। यहाँ पे फिर से देखिए कितना सुंदर ट्रेड है, फाइव मिनट अपन यूज़ करेंगे। ये देखिए इसको ड्रॉ करो सिंपल, है ना, one two three and four time आ रहा है। यहाँ पे देखो ट्रेंड लगातार डाउन है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ हैमर। अब देखिए यहाँ पे हैमर बनी, ध्यान से देखिए, इस ग्रीन कैंडल के ऊपर मैं बाइंग करता, ये मेरा स्टॉप लॉस होता। देखिए कितनी बढ़िया रैली मिली। अगर मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाऊं, लोगों को लगेगा ये छोटा टारगेट है, 400 पॉइंट की रैली है, है ना, 400 पॉइंट कम नहीं होते हैं। इतने टाइम, इतने कम टाइम में लगभग एक बजे से लेके दो बजे, एक घंटे में अगर आपको 400 पॉइंट की रैली मिलती है, बहुत बढ़िया रैली है ना। सो देखिए दोस्तों, मैंने आपको सभी चीज़ें समझा दी हैं। आपका रिस्क रिवॉर्ड क्या होना चाहिए? आपका रिस्क रिवॉर्ड होना चाहिए वन इस टू टू। अगर आपका ट्रेड वन इस टू वन में जा चुका है तो कोशिश करो दिल पे हाथ रख के, दिल पे हाथ रख के उसको लॉस पे नहीं ले जाना है ना। पोजीशन साइजिंग के साथ Trading कीजिए, साइकोलॉजी को मास्टर कीजिए, और दो ट्रेड के बाद दिल पे हाथ रख के बोलो आज मैं ट्रेड नहीं करने वाला हूँ। ये मंत्र है, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो Trading में बहुत बढ़िया इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। एक बोनस टिप मैं आपको और बता देता हूँ जाते जाते, अगर आप हमारे चैनल पे आते हैं और अगर आप प्लेलिस्ट के सेक्शन में आएंगे तो दो इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट आपने देखनी चाहिए, ठीक है, ऑप्शन ट्रेडिंग मास्टरी और ट्रेडिंग कोर्सेज। इन दोनों प्लेलिस्ट को अगर आप देखते हैं, कुछ ही वीडियोज़ हैं, लगभग बीस पच्चीस वीडियोज़ हैं, तीस, एक दिन में अगर दो वीडियोज़ भी कंप्लीट करते हैं तो आपका आराम से दस पंद्रह दिन में हो जाएगा। बट जो आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी इन दो वीडियोज़ को देखने के बाद, option trading में आप अगर जीरो पे है ना, या फिर अगर आप पाँच पे हैं तो सीधे नाइन्टी फाइव से हंड्रेड पे चले जाएंगे, है ना। तो डेफिनेटली देखिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हम लोग का एम रहेगा एटलीस्ट फाइव थाउजेंड लाइक। देखिए मैं वो कंटेंट आपको बताता हूँ जो रियलिटी में हेल्प करता है, जो मैं खुद फॉलो करता हूँ। ऐसा नहीं कि फॉलो कुछ और कर रहे हैं, बता कुछ और रहे हैं, नहीं। और ट्रांसपेरेंसी रहती है, लोग प्रॉफिट करते हैं। मैं लाइव भी आता हूँ, आप लाइव ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको हेल्प चाहिए लाइव मार्केट में तो गोल्ड टेलीग्राम में ज्वाइन करो, फ्री है, बस आपने demat account ओपन कराना है। कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, आपने अपना लॉस कमेंट करके बताना है प्लीज़, ओके। इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं ऐसे एक नॉलेजेबल वीडियो के साथ, जिससे कि आप Trading से बहुत बढ़िया पैसा बना सकें। Till then thank you so much guys for watching this video. God bless you all and bye bye.